Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, एनटीए ने रिलीज किया है एकेडमिक कैलेंडर 2023 के लिए, जिसमें कुछ बड़े-बड़े एग्जामिनेशंस की डेट्स एनटीए ने बताई हैं। तो आइए इस कैलेंडर को देखते हैं और जानते हैं कि UGC NET examination को लेकर यहाँ पे क्या कहा जा सकता है। प्यारे दोस्तों, National Testing Agency NTA public notice issue करता है 15 दिसंबर 2022 को। सब्जेक्ट है release of the NTA examination calendar for the academic year 2023-24। तो आप सभी की तरह मेरे मन में भी बहुत उत्सुकता थी कि इस एग्जामिनेशन कैलेंडर को देखा जाए और इसमें हमें पता लग जाएगा कि नेक्स्ट UGC NET examination NTA कब प्लान कर रहा है। तो उसके अंदर शुरू में तो एनटीए ने अपनी तारीफ करी, अपने बारे में बताया कि मैं एक प्रीमियर ऐसी बॉडी हूं जो कि प्रीमियर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में एडमिशन वगैरह के लिए एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराता हूं, मेरे को सरकार ने ये जिम्मेदारी सौंपी है। और बाद में कहा कि एकेडमिक ईयर 2023-24 के लिए ये कैलेंडर जो है सम मेजर एग्जामिनेशंस के लिए मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रही हूं। तो क्या है ये कैलेंडर, क्या-क्या डेट्स इसमें दी गई हैं, उनको भी मैं आपको बता देता हूं। प्यारे दोस्तों, ये है वो एग्जामिनेशन कैलेंडर जो एनटीए ने इशू किया है और इस एग्जामिनेशन कैलेंडर के अंदर एनटीए कह रहे हैं कि कुछ मेजर एग्जामिनेशन जो मैं कंडक्ट करने वाला हूं उसकी आप डेट्स देख लो। इसमें आपको बड़े-बड़े एग्जाम्स के नाम दिखेंगे, जेईई का एग्जाम दिखेगा, नीट का एग्जाम दिखेगा, सीयूईटी का एग्जामिनेशन दिखेगा, बट UGC NET का कहीं नामो निशान नहीं है। तो अब UGC NET examination का नामो निशान यहाँ पे क्यों नहीं है? क्या एनटीए उसे एक मेजर एग्जामिनेशन, एक बड़ा एग्जामिनेशन नहीं मानता है, या फिर इसका कोई और कारण है? देखो, कारण कई हो सकता है। हो सकता है कि एनटीए को लगता हो कि ऐसे एग्जामिनेशंस की मैं पहले डेट रिलीज कर दूं जिनके बेसिस पे आगे बच्चों ने एडमिशंस वगैरह लेनी है कहीं, ताकि बच्चे जो है अपनी एडमिशंस अकॉर्डिंगली प्लान कर सके, अकॉर्डिंगली उनका जो एग्जामिनेशन शेड्यूल वगैरह है वो यहाँ पे वो देख सके। ये रीजन एक हो सकता है। और इसके अलावा ये भी रीजन हो सकता है कि एनटीए को लग रहा हो कि अभी भी तो UGC NET का एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ है, तो अगले एग्जामिनेशन में अभी तो टाइम ही रखते हैं, अभी इतनी जल्दी क्या है अगले UGC NET की डेट अनाउंस करने की। तो बहुत सारे कारण यहाँ पे हो सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो हमें कुछ डेट्स दे रखी है उन पे नजर लगा लेते हैं और हमें ये मालूम हो जाएगा कि एनटीए कौन-कौन सी डेट्स को फ्री है और कब हमारा अगला UGC NET का एग्जामिनेशन हो सकता है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो जेईई मेन का एग्जामिनेशन बताया इन्होंने जनवरी के अंदर होने वाला है और उसकी रिजर्व डेट्स आपकी फरवरी तक भी जा रही है। तो जनवरी के अंदर तो मैं कह सकता हूं कि एनटीए फ्री नहीं है, जनवरी के अंदर तो अब आपका एग्जामिनेशन नहीं हो सकता। और फेब के अंदर फर्स्ट वीक तक कुछ रिजर्व डेट्स जा रही है, उसके बाद फेब में कुछ नहीं है, मार्च में कुछ नहीं है। तो फेब और मार्च में आपका एनटीए फ्री है। क्या एग्जामिनेशन हो सकता है UGC NET का फेब या फिर मार्च में? कहना बहुत ही मुश्किल है, इग्नोर करना 0% पॉसिबिलिटी बताना भी बहुत ही मुश्किल है।
एज अ स्टूडेंट आपको कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। एनटीए फेब और मार्च में फ्री लग रहा है और क्या पता एनटीए को एकदम से ध्यान में आ जाए इस एग्जामिनेशन के बारे में भी, या फिर आपके और मेरे जैसे जो हमारे लोग इस एग्जामिनेशन से जुड़े हुए हैं वो एनटीए को एहसास दिलाए इस एग्जामिनेशन की इंपॉर्टेंस का और एनटीए सीरियस हो जाए थोड़ा सा और इस एग्जामिनेशन को जल्दी भी कंडक्ट कर सकता है। तो अभी फेब और मार्च का डेट हमें लग रहा है कि हाँ एनटीए के पास अवेलेबल है। इसके बाद जो अप्रैल है वो एनटीए का फ्री नहीं है, बुकड है। उसके अंदर उसे जेईई का एग्जामिनेशन भी कराना है और आईकार का एग्जामिनेशन भी यहाँ पे कराना है। इसके बाद मई में आ जाता है नीट का पेपर और सीयूईटी का पेपर, जिसके लिए रिजर्व डेट्स हमारी सेवन जून तक जा रही हैं। तो एनटीए या तो फेब और मार्च में फ्री है या फिर उसके बाद वो फ्री होता है हमारा जून में, जून मिड में जाके वो फ्री होता है। तो या तो एग्जामिनेशन होने के चांसेस कब बनते हैं, फेब या मार्च में, जो कि बहुत मुश्किल लग रहा है अभी तो। अगर एनटीए सीरियस होता है इस एग्जामिनेशन के बारे में तो फिर फेब मार्च की डेट्स भी शायद इंक्लूड कर ही देता है यहाँ पे कहीं ना कहीं कि मैं UGC NET का प्लान कर रहा हूं, उसे इंक्लूड नहीं किया गया। तो वो चीज थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। बट यहाँ पे आपकी जो प्रिपरेशन है उसमें आपको कोई ढील नहीं देनी है। कुछ नहीं पता लगता आजकल कि एनटीए कहीं कहे कि मार्च में मैं एग्जामिनेशन कंडक्ट कर लेता हूँ UGC NET का, तो आपके हाथ में बॉल नहीं है, आपके हाथ में कोई कंट्रोल नहीं है। एनटीए जो है उसके पास सारा कंट्रोल है और जैसा एनटीए कहेगा आपको वैसा ही मानना पड़ेगा। और इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए। ऐसा मत सोचिएगा कि अब तो जुलाई में ही एग्जामिनेशन होगा तो पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, जून में एग्जाम होगा तो अभी छोड़ देते हैं पढ़ाई को। तो ऐसी सोच आपको बिल्कुल नहीं रखनी है। प्यारे दोस्तों, इस एकेडमिक कैलेंडर के नीचे एनटीए ने अपनी हेल्पलाइन नंबर और अपनी ईमेल आईडी भी बता रखी है और मैं चाहता हूं कि हम एनटीए को एहसास दिलाएं कि UGC NET का एग्जामिनेशन भी एक इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है और इसके लिए मैं भी एक मेल ड्रॉप करने वाला हूं और आप सभी भी मेल ड्रॉप कीजिए एनटीए को और उसे रिक्वेस्ट कीजिए कि नेक्स्ट UGC NET examination को लेकर जो डेट्स होने वाली है उसके बारे में भी वो अनाउंसमेंट जल्दी से जल्दी करे। उसने बाकी एग्जामिनेशंस की डेट्स तो बताई बट UGC NET के बारे में कुछ नहीं बताया। तो इसके लेकर आई, इसको लेकर I think NTA को हम सभी को मेल करना चाहिए, क्योंकि हम सभी कहीं ना कहीं स्टेक होल्डर्स है जो कि एनटीए के नेट एग्जामिनेशन से जुड़े हुए हैं। तो सभी को ऐसा नहीं सोचना कि कोई ना बाकी तो मेल कर ही देंगे, सर तो मेल कर ही देंगे। देखो एनटीए के पास अगर मेल्स ज्यादा जाएंगी, उसे लगेगा कि हाँ इस एग्जामिनेशन का भी काफी लोग इंतजार कर रहे हैं, तो थोड़ा सा एनटीए सीरियस लेगा। अगर एक दो मेल ही जाएंगी, केवल मैं ही मेल करूंगा, दो चार लोग और कर देंगे, तो उससे I think इतना सीरियस एनटीए पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करता हूं कि आप एनटीए को एक बार मेल जरूर करना, उससे रिक्वेस्ट करना कि वो UGC NET examination के प्लान्स भी बता दे, फेब मार्च में कोई प्लान है भी या नहीं बता दे। जुलाई में ही एग्जामिनेशन होने वाला है, ऐसी चीज भी क्लियर कर दे, कर दे। दिसंबर 2022 और जून 2022 मर्ज होने वाले हैं क्या, ऐसी चीजों को लेकर हमें क्लैरिटी मिल जाती है। तो I think आप सभी अपनी जो प्रिपरेशन है वो और बेहतर तरीके से कर पाएंगे, अपनी फ्यूचर प्लानिंग, कैरियर प्लानिंग भी अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो जैसे अभी एनटीए ने ये डेट्स रिलीज किया ताकि बच्चों को दिक्कत ना आए, तो हम सभी को भी कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। आप सभी जो है इस एग्जामिनेशन से जुड़े और आपका कैरियर है इस एग्जामिनेशन पर टिका हुआ है, तो I think ये एहसास एनटीए को भी हमें दिलाना पड़ेगा इस एग्जामिनेशन के बारे में। तो आप सभी एनटीए को एक जरूर मेल ड्रॉप कीजिएगा ताकि एनटीए को थोड़ा सा पता लगे कि इस एग्जामिनेशन की कितनी इंपॉर्टेंस है। एंड प्यारे दोस्तों, यहाँ पे आप सभी के लिए गुड न्यूज भी है। UGC NET Commerce examination सभी शिफ्ट्स के यूनिट वाइज सॉल्व आपके सामने यूट्यूब के ऊपर लेकर आने वाले हैं। सभी सवाल आपके साथ यूट्यूब पर डिस्कस किए जाएंगे, सारे यूनिट्स के आपके सवाल यहाँ पर डिस्कस होंगे अलॉन्ग विद सोल्यूशन explanation. तो आप फटाफट से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीक से प्लान कर रहे हैं कि ऐसी सीरीज हम यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे, तो ऐसे सेशंस के लिए आप जरूर हमारे साथ जुड़िएगा ताकि आपको अंदाजा लगे, पता चले कि आजकल कैसे सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं और आप अपनी प्रिपरेशन में इन सब चीजों को इनकॉर्पोरेट कर पाए। तो thank you प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। Thank you, bye, take care, all the best.